लाइट कैमरा एक्षन ओम नमस्षिवा है दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं सबसे पहले फिल्म दे केरला स्टोरी के लिए इसके डिरेक्टर और प्रोडूसर विपुल अमृतल शाह और डिरेक्टर ओम राउट एंड लीड एक्ट्रेस अदाश शर्मा को बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहता हूँ क्योंकि फिल्म ने 200 करोड रुपे कमा लिये 200 करोड से जादा का बिजनस कर लिया है और यह यह 300 करोड से भी जादा कमाएगी और यह पहली ऐसी फीमेल लीड एक्टरस मूवी है जिसने आज तक 200 करोड से जादा का बिजनस कर लिया है क्योंकि आज तक कोई भी मूवी जो फीमेल लीड में थी चाहे वो क्वीन हो, मनी करनी का हो ड़्टी पिच्चर जैसी हो किसी ने भी आज तक 200 करोड का बिजनस नहीं किया ये बहुत बड़ी अपने आपने बात है क्योंकि एक तो वह बहुत जादा फेमस भी नहीं थी लेकिन मूवी की स्टोरी इतनी जादा कमाल की और रियालिटी बेज़्ड है लोगों को इसलिए बहुत जादा पसंद आई उन सभी लोगों का शुक्रियादा करना चाथा हूँ जिन्होंने ये फिल्म देखी या इसको आगे प्रमोट किया आगे लोगों को बताया उन सभी लोगों को मैं तहे दिल से भाईसा यहीं से बैटे बैटे गुलाब जमुन खा रहा हूँ घर पे बेटे बेटे अपना अपना लेके खा लेना है इत्ते सारे लोगों को मैं एक साथ छिलानी पाऊंगा लेकिन फिर फिर दिल से उन सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद यार ऐसी फिल्मे गाईज और बंती रहनी चाहिए देखो पहले किश्मीर फाइल्स आई उ तो गाईज थेंक्यू सो मच इतनी अच्छी मूवी बनाने के लिए और लोगों ने इतना जादा पसंद किया जबकि ये काफी सारे सिटीज में तो बैन कर दी जैसे भी आप लोगों को पता होगा पूरे कैलकटा में ये बैन कर दी और इसके उपर सुप्रीम कोर्ट का नो मूवी तो है नहीं है आप कैसे बैन कर सकते और कोई प्रोपगांडा नहीं है ठीक है उसके उपर से नवासुदिन सिद्धिकी ने क्या बोला वो सुनो उसने बोला कि भाई मैं इस बात से सहमत नहीं हूं जो मूवी बनी है वो ऐसे बननी चाहिए कि वो एंटर्टेनमेंट के लिए कर रहे हैं मतलब लोग इस अख़बार एंटर्टेनमेंट के लिए मूवी सिर्फ एंटर्टेनमेंट के लिए कि मतलब अगर लोगों को प्रबलम हो रही है तो इस तरीके की मूवी बनी ही नीच चाहिए भाई तूने जो अभी पीछे जिस पिच्चर से वो सबसे ऑपने ही अपने अपने को मार्रे हैं क किया लुए वह क्या नाम तो सुल्टान था क्या हो उसका सगभाई था वो अपनी बेटी अपनी बहन को मार देता है इतनी सी इतनी सी स्टोरी के बीच में वासे पुर थी आप लोगों को पर शायद पसंदा ही होगी बहुत जादा जाद मुझे नहीं पसंदा ही एक्टिंड की बाह छोड़ije ता दुनिया जहां की कौन सी गाली उसमें नहीं थी यार कौन सी गाली नहीं थी ठीके मुझे सबके रॉल रोल पसंद है खास करके मुझे मनोज बच पर ही सरका तो बहुत ही कमाल का रोल लगा मेरे फेवरेट करेक्टर वो ही थे वैसे भी सरदार खान लेकिन हमने वो मूवी एक्सेप्ट कर ली यह रियालिटी बे सचाई पे आधारी ते एक पिच्चर बन रही है उसको कह रहा कि इस तरीके की फिल्म में बननी ही नीची है बावला हो गया है क्या लोग अब इसको दिखा देंगे उकात क्या है और एक्चुल में बताओं जो रियल मुस्लिम है न वो इस पिच्चर को सपोर् सब्सक्राइब करें और वो इस देश में लोगों की आखे खोले लोगों को जागरूप करें तो जितने भी बैसे तो मुझे पता है मुवी मैकसिमम जो है सनातनियों नहीं देखिये तो उन सभी सनातनियों का तहे दिल से धन्यवाद भाई ऐसी मुवी आप लोगों को पसंद आई और जिन्होंने नहीं देखी प्लीज आप लोग भी जाके देखिये फिल्म ने 200 कुरोण कमा लिया यार कोई साला सूपर लिट खान नहीं है इसमें कोई बड़ा एक्टर नहीं ना रितेक ना आक्षय ना फक्षय ना कोई भी नहीं है एक ऐसी एक्टर है जो इतनी ज़्यादा फेमस भी नहीं थी फिर भी उसके पिच्चर अगर 200 कुरोण क्रोण कर जाती है तो सोचने वाली बात है गाई से सोच चों का धर्म परिवरतन कब कर देगा आपको पता भी नींहीं चलेगा और आप यह बोलते मैं ता नास दिकूं की किसी धर्म में नहीं मानताGu बुलते मातों सारे धर्मों प्रोपगंडा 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 प बाद तो भाई आपको समझ ही नहीं आएगा मुस्ली में कृष्चन हैं कौन है और मैंने देखा ते कोई भी मैकसिमम दूसरे दिनमें सिखो सिख में अगर आप सरदारों में शादी करते हो या कुछ भी करते हैं मैंने देखा, वहाँ पर कोई ऐसा धर्म परिवर्तन होता नहीं। जहां तक मैं जानता हूँ, अगर कोई एक मुस्लिम लड़की भी अगर हिंदू परिवार में अगर शादी करती तो उसका धर्म परिवर्तन नहीं किया जाता। लेकिन अगर कोई हिंदू लड़का भी मुस्लिम लड़की से शादी करता है तो उसका धर्म परिवर्तन किया जाता है यह मैंने सामने से देखी बात है भाई मैं इसको जुटला नहीं सकता मैंने सामने से देःग researching मुस्लिम लडवकी का धर्म परिवर्तन नहीं किया गया जब वो हिंदू परिवार में आती लेकिन हिंदू लड़के का धर्म परिवर्तन किया लड़के भी खुशी-्खुशी कर लेते हैं वरना नहीं कर सकते हैं और लड़का हो चाहे लड़की हो ताले प्यार में इतने पागल हो रखे तो उनको समझी नहीं आता वो खुद अपना धरम परिवर्तन कर लेते चलो बहुत सारे लोग सुखी सुखी रह भी रहेंगे मैं इस चीज को नहीं कह रहा हूं बहुत सारे लो मेरी उस इंसान के साथ 12 साल की दोस्ते होगो ये वीडियो मेरा जरूर देखेगा I love you इम्रान मेरा भाई है तो ऐसा नहीं है यार तुम तो तुमें जादा पता है मेरा उसके साथ कैसा रिलेशन है क्या है तुम तो कुछ भी बोल दोगे यार comments में मैं पढ़ता हूं भाई वो उसने ये किया होगा तुझे नहीं है रहे मुझे नहीं दिखेगा फुदुओं वाली बाते करते हो, मुझे नहीं दिखेगा, मेरे साथ जो इंसान दिन रात रह रहा है, मुझे नहीं दिखेगा तुमने आज तक जिस इंसान को देखनी तुम्हें जाधा पता है उस इंसान के बारे में, हर इंसान वैसा नहीं होता है जैसा आप लोग सोचते हो बहुत सारे ऐसे मुस्लिम्स हैं इंडिया में जो बोलते हमें इंडिया में रहना हमें पाकिस्तान नहीं जाना बहुत सारे सनातन धर्म को भी फॉलो करते हैं मैं देखतों बागेश्वरधाम महराज में वहां जाते हैं उनके दर्शन के लिए यार सनातन धर्म में उनका विश्वास है आप उनको कैसे गलत बोल सकते हो यार अरे जिनका नहीं है जिनका प्रोपगंड़ा ही गंद सैलाना है जो आतंकवादी संगर्ठन के मिले हुए आप उनको कह सकते हो चाहे भले 5% तो 2% तो 10% हो अच्छे तो है ऐसा नहीं केरला स्टोरी के बारे में कुछ मुस्लिम से नहीं बोला है मुझे लोग बोल रहे थे वो अच्छे लोग कहा है जिन्होंने नहीं बोला है बहुत सारे वीडियोज आया है जो मोदी जी के लिए अच्छा बोलते है जो ये तक बोलते हैं कि हम converted हैं अब हम इसको follow कर रहे हैं हमारे दादा के time के converted लोग है तो हम convert हो गए थे तो अब हम इसको follow कर रहे हैं लेकिन हम सनातन धर्म में भी विश्वास करते हैं तो ऐसे बहुत सारे वीडियोज हैं आप YouTube उठाके देखो Instagram उठाके देखो आपको दिख जाएंगे जबर्दस्ती के लिए मैं नफरत नहीं फैला रहा हूँ भाई मैं कोई नफरत पैनाने के लिए ये कोई वीडियोज नहीं बना रहा हूँ मेरा वो भी बहुत प्यारा दोस्त है भाई जैसा है मेरे लिए ठीक है उसके बाद जब ऐसी मुवीज आती उसके बाद अजमेर फाइल सारी है वो खुद कहराने के लिए क्या किया इन लोगों ने 90% लोगों के साथ वो भी बिचारे पिस रहे हैं वो उन लोगों को शुक्सान्ती से रहना है वो भी बिचारे नहीं रह पा रहे है क्योंकि इन लोगों ने इतना महौल खराब कर दिया वो बिचारे कहा जाए रहना तो इसी देश में है नहीं लोगों के बीच में रहना है तो सारे धर्मों के लोग हम एक साथ रहे हैं यार मैं कैसे किसी धर्म को घराब बता दू यार मैं तो चर्च भी गया हूँ मैं गुर्दवारे भी गया हूँ मैं मस्जिद भी बहुत गया हूँ मंदिर तो घर में सबसे जादा ही गया हूँ हम सब लोग इतने प्यार से रहे हैं ना यार हमारे बीच में कोई धर्म की बात कभी भी आई नहीं ये धर्म के ठेकेदार ही अलग है इनका धंदा ये धर्म के नाम पे ठगी करना या नफरत फैलाना है लेकिन जो चीज सच्चाई है वो सच्चाई है पीके मुवी जब आई ओ माई कॉपी आ तब तो लोगों को बड़ी पसंद आ ही आश्रम सीरीज चल रही है आश्रम सीरीज कैसे लोगों को इतनी पसंद आरी है उसमें तो एक बाबा जी का करेक्टर दिखाया ना वो तो Muslim नहीं है उसको तो किसी ने नहीं बूला ये सिर्फ आपके सोच की बात है जब हिंदू के ऊपर कोई ऐसी मूवीज बन जाते तब लोगों को प्रोपगंडा नजर नहीं आता है अब यह सुपर हिट सीरीज है आश्रम आज तक की चौते सीजन का लोगों वेट कर रहे हैं कि कब आएगा इतनी इंट्रेस्टिंग लगी लोगों को वो कहनी वो भी सबस मुस्लिम ने नहीं देखी ना जबकि MX प्लेयर पर आती है यार सबसे चिंदी है वो MX प्लेयर कोई उकात नहीं है उसकी होट स्टार, Amazon, Netflix के सामने सबसे चिंदी है सबसे फ्री में कोई सब्सक्रिप्शन नहीं है फिर भी सबसे दाता लोगों को वो सीरीज पसंद आई क्यो कि लोगों को उसमें कहीं नहीं सच्चाई नजर आई बाबा लोग ऐसे भी होते पहली किसी सीरीज में दिखाता ठीक है पीके इतनी सूपर हिट गई, ओ माई गॉड भी सूपर हिट गई, ओ माई गॉड टू आ रही है तो जब हिंदूों के बारे में जब ऐसी चीज़े द है प्रोपगंडा है यह जूटी है और अब वह साला हर चीज के अगेंस बोलता है वह होती है एक रूलिंग पार्टी है एक ओपोजीशन तो चाहिए ही चाहिए तो यह धूरू राटी साला ओपोजीशन पार्टी का जी समझे लो तुम तुम इसको कोई भी अच्छी चीज जोरी हो यह साला उल्टा बोलने लग जाएगा कि नहीं ऐसा तो नहीं हुआ था तो भाई हर तरह के लोग है यार positivity फैलाने वाले भी मिल जाएगे आपको negativity फैलाने वाले भी मिल जाएगे तो तुमारे घर में बेहन बेटी अगर होगी न तो यह पिचर गलत नहीं लगेगी इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है जिनल भी लोगों ने मूवी नहीं देखे आप जाओ जाके मूवी देखे तो शायद आपकी आपके खुल जाएंगे बाकि जितने भी लोगों ने देखी और एक बार मैं फिर से तहीं दिल से उन सबी लोगों को धन्यवाद करता हूँ जितने भी लोगों ने मूवी देखी है पुसमे करिये थैंक्यू सुमज गैज अविव ऑल और उनको एक बार फिर से फिल्म की पूरी स्टा कास्ट को आपकी मूवी में तो के तो 500 करोल तक जा है यार अब यू आल अपना ख्याल रखें ओम नमस्षिवाया